अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप सब, खैरियत से हैं? आज की वीडियो में न्यूज़ थोड़ा बहुत है और आपसे बहुत सारी बातचीत करूंगा वीज़ा से रिलेटेड, रिटर्नर लोग के लिए और नए लोगों के बारे में। क्योंकि वीज़ा से रिलेटेड मैं इसलिए बात करूंगा क्योंकि मेरे साथ अभी कुछ देर पहले ये बात हुआ है, then मैं आप लोगों से बातचीत करना चाहता हूँ। तो थोड़ी बहुत न्यूज़ आपको शेयर करेंगे, थोड़ी बहुत एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। तो अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, पुराने हैं तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। आपने थंबनेल पे जो लिखा है उस हिसाब से आप न्यूज़ देखना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, क्योंकि जो थंबनेल पे लिखा होता है दो तीन वर्ड ही लिखा होता है, then बहुत सारी न्यूज़ अंदर में होती है। तो वीडियो कहाँ से देख रहे हैं कमेंट कीजिएगा, और अगर आप सऊदी अरब पहली बार गए थे, कब गए थे कमेंट कीजिएगा, कितनी सैलरी थी कमेंट कीजिएगा, और आज कितनी है। मैं पहले न्यूज़ शेयर कर दूं या जो हुआ है मेरे साथ वो शेयर कर देता हूं? चलो मैं वो शेयर कर देता हूं। तो ऐसा है, कभी भी किसी जानने वाले का काम कराओ तो देख समझ के काम कराओ, क्योंकि मैं आप सबको हमेशा वार्निंग देता रहता हूँ, क्योंकि आपको बाद में प्रॉब्लम होता है। लेकिन अगर कोई आपका जानने वाला है, दूर दराज कहीं का है, और उसके बारे में आपको पहले पता लग जाए तो आप उसका काम कराओगे? कभी नहीं कराओगे। हालांकि मैंने जिनका काम करवाया है अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारे ख़ास हैं और उनका काम हो ही चुका है, लेकिन मैं किसी और के बारे में बात कर रहा हूँ, मतलब और भी दूर के कोई रिश्तेदार हैं, तो वो रिटर्नर है ना, लगभग वो अच्छे खासे एक्सपीरियंस वाले बंदे हैं। तो मेरे को उन्होंने मैसेज किया कि भाई हमारा भी काम करवा दीजिए। तो मैंने कहा ठीक है, कोई बात नहीं है, वीज़ा वगैरह होगा तो करवा ही देंगे। तो खुदा ना खास्ते ऑलरेडी उस काम का मेरे पास मैसेज पहले से ही आ रखा है फ़ोन पे, ठीक है, एक हफ़्ते से ज़्यादा हो चुका है। हम कहा ठीक है भाई काम करवा देंगे, मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, छोटा सा बात करूँगा। तो अभी मैंने उनसे बात की तो अगले आदमी जहाँ से काम होगा उन्होंने कहा ठीक है आप मेडिकल कराओ। मेडिकल कराओ तो इन्होंने कहीं और का मेडिकल पहले करा रखा है, उन्होंने मेरे को बताया ही नहीं कि हमने मेडिकल कहीं और का करा रखा है ऑलरेडी। चलो कोई बात नहीं है। ये भाई साहब बोलते सऊदी का काम कराने वाले जितने भी लोग हैं ना, तीन बार हमने मेडिकल कराया सऊदी का, ये सऊदी में ही रहे हैं, अच्छे खासे एक्सपीरियंस होल्डर हैं, और इनका तीनों बार में काम नहीं हुआ, तीनों बार में इनका मेडिकल एक्सपायर हो गया है, जो भी है सो। तो बोलते हैं ये जो सऊदी का काम कराता है ना वो आदमी, इंग्लिश में बोलूँगा या हिंदी में बोलूँगा, माँ माँ के आगे नाम लगा लो, वो होते हैं ऐसे ऐसे लोग। तो आप सोचो कि ऐसे ऐसे लोग कैसे आगे काम कर पाएंगे। लगभग वो रिटर्नर है, एक साल से ज़्यादा टाइम हो चुका आए हुए। अब ऐसी ऐसी थिंकिंग करके रखेंगे आप रिटर्नर हो तो इसका मतलब ये थोड़ी नहीं कि आपको एक्सपीरियंस है, चलो ठीक है आपका काम हो जाएगा, चलो ठीक है। लेकिन बात यह है कि अगर आप किसी ऐसे जगह से काम कराते हो जहाँ पर कोई वीज़ा का कोई काम ही नहीं है, मतलब वीज़ा है ही नहीं, आप जिस काम में जाना चाहते हो उस आदमी का कोई कांटेक्ट ही नहीं है उस हिसाब से जो आपका वीज़ा लगाएगा, मेडिकल कराया, पैसा कमाया, फिर आपका एक्सपायर हो गया, लो भाई पासपोर्ट लो, हमें नहीं पता, वीज़ा नहीं है तो हम क्या करें, ले जाओ पासपोर्ट अपना।
तो आपके साथ कभी ऐसा हुआ है क्या? कमेंट कीजिएगा। और एक बात, सिर्फ सऊदी नहीं, दुनिया के किसी भी कोने का आप अगर कोई काम कराता है या कुछ भी होता है तो कभी किसी के बारे में बुरा भला नहीं बोलना चाहिए। हालांकि आपके साथ अगर गलत हुआ है तो आप बोलिए, मना नहीं है, लेकिन अगर आप सही जगह पहुंच चुके हो, एग्जैक्टली वो मेरे पास सही जगह पहुंच चुका था। पहुंचने के बाद वो भाई ऐसा तरीके से बोला, मैंने कहा माँ सलामा अल्लाह हाफिज़ भाई। मैंने आगे भी मैसेज कर दिया भाईजान माँ सलामा बोल दीजिएगा, क्योंकि शक्की आदमी का इलाज कभी नहीं हो सकता। बाहर के नाम पे आपको लूटने वाले लाइन से मिल जाएंगे, बाहर के नाम पे, और आप लोग लूटा भी जाते हैं। तो जहां आपको मेन सही ऑफिस है वहां नहीं जाएंगे आप लोग, इधर उधर वाले किसी ने बताया यहाँ चले जाओ वहाँ चले जाओ, ऐसे चक्कर खाते रहेंगे ना तो धक्का खाते रहेंगे, तो आपका काम भी नहीं होगा और आप दिमाग आपका ख़राब होता चला जाएगा। क्यों? क्योंकि जिस काम में आप जाना चाहते हो उस काम का वीज़ा है नहीं, हम यही काम किए किसी और में हम जाना नहीं चाहते, सैलरी कम मिलेगी। यहाँ तक कि उनको मैंने ये भी बताया भाई आपकी सैलरी अच्छी खासी है ये वो ठीक है, बट एक वर्जन उनका ख़राब लगा, जो सऊदी का काम कराते हैं ना वो ये होते हैं माँ। अब आगे मैं गाली नहीं दे सकता यहाँ पे क्योंकि भाई कॉपीराइट आ जाएगा या फिर ये वीडियो स्टॉप हो जाएगी यहीं तक की, ठीक है। अब आपके साथ कभी ऐसा हुआ है क्या? अगर आप सही जगह पहुँच चुके हो, तीन बार आपने धोखा खाया भाई, चौथी बार में अच्छे जगह पहुँच चुके हो तो काम करा, बात ख़त्म हो गया। राइट और रॉन्ग, मैं गलत बोला या सही बोला आप मुझे कमेंट कीजिएगा। हालांकि बीच में मैं हूँ तो मेरा कोई फ़ायदा नहीं है, कुछ भी नहीं है। देखो मेरी रोजी रोटी अलग चलती है अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता हूँ अलग देता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी मेरा इन सब वीज़ा वीज़ा के काम से, दलाली वाले काम से कभी किसी का घर नहीं चला है। जिनका चलता है चलता है, उससे कोई लेना देना नहीं है हमें, और हम इसीलिए काम नहीं करवाते ख़ास करके। खैर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे खुद के जानने वाले का काम अभी दो दिन के अंदर काम हुआ है, दो दिन के अंदर काम हुआ है, ताज्जुब की बात है, सक्सेसफुली अल्हम्दुलिल्लाह। आपके साथ कभी इस तरीके का इंसिडेंट हुआ है तो कमेंट कीजिएगा, या आपके साथ कभी रिश्तेदार ने आपको बुलाया है तो आप फंस गए हो तो कमेंट कीजिएगा। हालांकि गलती रिश्तेदार की नहीं होती है यार, वहाँ जाने के बाद हो ही जाता है, हर किसी के साथ हो ही जाता है। कोई जानबूझ के कोई भी आपको धकेलना नहीं चाहता कि हम इस परेशानी में उस परेशानी में। हालांकि एजेंट लोग ऐसा करते हैं, लेकिन अपना आदमी कभी ऐसा करना चाहता कभी नहीं करना चाहता। ये अपने आप ही गलती पता नहीं कहाँ से हो जाता है यार, ठीक है। आइए न्यूज़ जानते हैं, हज को लेकर अपडेट है। तो सबसे पहले बोल दूँ, अगर आप हज पे जाना चाहते हैं तो आपको वैक्सीन लगी होनी चाहिए कोरोना की, ठीक है, डबल डोज और सॉरी ट्रिपल डोज। अगर वैक्सीन नहीं लगी होगी तो आपको नहीं जाने दिया जाएगा। और यहाँ पे न्यूज़ ये है कि हज यात्री अपने साथ लेकर जा सकते हैं केवल 47 की किलो बैगेज, कमेटी ने जारी की लिमिट। सैंतालीस किलो आप वज़न का बैगेज यहाँ से लेके जा सकते हैं इंडिया से। वैसे मैं बोलूँगा कुछ मत लेके जाइए, अपना अपना कपड़ा लेके जाइए, क्योंकि सामान भर के वहाँ से लेके आना होता है ना। तो हज कमेटी की तरफ से कहा गया है। और आपको बता दूं, ऐसा कोई भी सामान मत लेकर जाइए जो सामान बैन है।
बैन है, मतलब सीकर गुटखा पान कुछ भी ऐसा मत लेके जाओ क्योंकि बैन है, वो आपको एयरपोर्ट पर दिक्कत हो सकता है, ध्यान रखिएगा। और आपका बैग का जो साइज़ वाइज़ है अच्छा होना चाहिए, मीडियम साइज़ जो भी है, क्योंकि एयरपोर्ट पे आपके साथ दिक्कत ना हो जाए। मुझे किसी भाई ने कमेंट किया है, मैसेज में मेरे को मैसेज किया है, मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा कल नशे के ऊपर में। स्पेशली उन्होंने ये कहा है कि जावेद भाई मुझे एक चीज़ बताइए, अगर कहीं भी न्यूज़ है, कहीं भी न्यूज़ है नशे को लेकर के, तो मुझे उस न्यूज़ के बारे में मुझे मालूम होना चाहिए या उस वेबसाइट का लिंक मेरे को भेजिए। स्पेशली मेरे पास मैसेज आ रखा है यहाँ पे, तो इस पर हम कल न्यूज़ में बात करेंगे। सवाल पूछने का मकसद किसी को गलत साबित नहीं करना, लेकिन ऑफिशियली न्यूज़ जानना है और कुछ नहीं। तो ऑफिशियली न्यूज़ हम आपको देंगे क्योंकि मैंने ऑफिशियली ही न्यूज़ दिया है आपको, क्योंकि आपने ध्यान से देखा नहीं है। सो ट्विटर पे आपको ऑफिशियल न्यूज़ मिल जाएगा। अगली अपडेट जानें, riyal रेट उन्नीस मई है आज और riyal रेट मिला जुला करके ठीक ठाक है, साढ़े इक्कीस रुपये के आसपास ही चल रहा है रोजाना का रोजाना। एक न्यूज़ बहुत वायरल हो रही है, लास्ट में दिखा रहा हूँ आपको। बांग्लादेशी ने सऊदी लड़की से की शादी। सऊदी बहुत ज़बरदस्त गुस्सा है क्योंकि some of the malicious account publish strange, बहुत सारे लोग टिकटॉक पे फेक वीडियो शेयर कर रहे हैं। ये बांग्लादेशी आदमी ने सऊदी लड़की से शादी की है, जबकि ये सारा गलत है। बांग्लादेशी लड़की ने बांग्लादेशी लड़की से शादी की है, बांग्लादेशी लड़के ने बांग्लादेशी से ही शादी की है, सऊदी लड़की नहीं है। बताते सऊदी ने कफील ने इनका अच्छे से शादी रीति रिवाज से कराया सऊदी के हिसाब से। गलत अफवाह मत फैलाइए, वरना सऊदी में है आप टिकटॉक अकाउंट चलाते हो ना, जेल में डालेंगे ना तो पता लगेगा। पचास हज़ार riyal का जुर्माना है, अब पाँच साल जेल। पचास हज़ार riyal कहाँ से लाओगे? एक हज़ार riyal तो जेब में होगा नहीं। फेक न्यूज़ फैलाओ, वीडियो शेयर करो टिकटॉक पे, गलती से गलती मत करो। फालतू का वीडियो वीडियो बना करके वो टिकटॉक पे फॉलोअर्स ले लेंगे, फॉलोअर्स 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 फंसोगे तो कोई काम नहीं आएगा, फॉलोअर्स काम नहीं आएगा कोई भी। नकली वीडियो बनाना, अफवाह फैलाना बंद कर दो आप लोग, ये सब अच्छी बात नहीं होती। ये सऊदी लोग गुस्सा कर रहे हैं, सऊदी बांग्लादेशी ने सऊदी लड़की से शादी की, जबकि ये सरासर गलत है। बांग्लादेशी लड़का था जो कॉफ़ी शॉप में काम करता है, उसका कफ़ील इतना अच्छा है, इतना अच्छा है, तो उसने अपने वो अपने काम करने वाले से कहा, जहीरुल से, कि चलो मैं तुम्हारा शादी मैं करता हूँ, जो भी चीज़ है तुम्हारी पसंद की लड़की ना, सारा कुछ मैं करता हूँ। गलती मत फैलाओ, गलत काम करोगे तो कहाँ जाओगे, फंस जाओगे भाई मेरे। मजाक मजाक की बात अलग होती है, सीरियसली ध्यान रखो। सऊदी में तो गलती काम करो ही मत। वीडियो शेयर कीजिए, कमेंट कीजिएगा। स्टार्टिंग में जो मैंने आपको सुनाया है उसके बारे में आप जरूर मुझे कमेंट कीजिएगा। कल मिलते हैं तंबाकू के रिलेटेड न्यूज़ से। क्या सच में न्यूज़ आई थी या नहीं आई थी, या बस अफवाह ही फैला जा रहा है। एक्टिव रहिएगा कल दोपहर में बारह से एक बजे के बीच में। अल्लाह हाफिज़। फॉलो कीजिए फेसबुक पेज और सब्सक्राइब कीजिए।